baba vanga की 2023 वाली सच्ची पेशनगोई। आसमान से आग बरसेगी, यूरोप पर मुसलमानों का कब्ज़ा और पुरअसरार baba vanga की कौन कौन सी ख़तरनाक पेशगोइयाँ पूरी होने का वक्त आ गया है। बुल्गारिया की अनजहानी रूहानी पेशवा और नजूमी baba vanga की बेशुमार दुरुस्त पेशगोइयों के बाद 2023 के लिए की गई पेशगोइयों के हवाले से तजस्सुस बढ़ता जा रहा है। 1911 में बुल्गारिया में पैदा होने वाली baba vanga 1996 में दुनिया से कूच कर गई, लेकिन अपने इंतकाल से कबल साल 5079 तक की पेशगोइयाँ करने के हवाले से मशहूर baba vanga ने रूसी ज़वाल, चेरनोबिल एटमी हादसे, 2004 में आने वाली इंडोनेशियाई सुनामी और 11 सितंबर को होने वाली वर्ल्ड ट्रेड टावर हमलों की पेशगोई भी की थी। baba vanga ने 2023 में बड़े ममालिक की जानिब से दूसरों पर मोहलिक हयातियाती हथियारों का इस्तेमाल करने की हलाकत खेज़ पेशगोई भी कर रखी है, जिसमें आसमान से आग बरसने का इशारा किया गया और अनजहानी नजूमी के मुताबिक 2023 में ज़मीनी मदार के तब्दील होने के वाज़ेह इम्कानात हैं, जो माहौलियाती तब्दीली का बाइस बनेगा और इससे ग्लोबल वार्मिंग में इजाफ़ा होगा, जिससे इंसानों के लिए शदीद मुश्किलात पैदा होंगी। baba vanga की साइंसी हवाले से एक दिलचस्प पेशगोई ये भी है कि 2023 में ज़्यादातर बच्चे लेबार्ट्रीज़ में पैदा होंगे। baba vanga ने 2022 के लिए ऑस्ट्रेलिया और एशियाई ममालिक में ख़तरनाक सैलाब और ज़लज़लों की पेशगोई की थी। baba vanga की पेशगोई के मुताबिक 2023 में मुसलमान यूरोप पर गलबा पाना शुरू कर देंगे और और इस्लाम यूरोप का सबसे बड़ा मज़हब बन जाएगा। यहाँ दिलचस्प बात तो यह है कि मुआहिदा लवारज़न रवां साल अपनी मुद्दत पूरी करके ख़त्म हो जाएगा, जिसके बाद तुर्की पर आयद की गई पाबंदियाँ ख़त्म होने की वजह से ख़ित्ते में तुर्की के असर रसूख़ में इजाफ़ा मुमकिन है।